आज हम कक्षा आठ के गनित विशय में बीजगरती अंकों के बारे में बात करेंगे जैसा कि हमें पता है कि अंक गनित में अंकों का प्रदर्शन बहुत आसान है जबकि बीजगर्णित में सिर्धान तो वही है लेकिन अंकों के प्रदर्शन में थोड़ा सा बेवहारिक्ता परतनी परती है जैसा हमें मालूम है कि प्रतेग बीजगर्णिती अंक को हम वेंजक के रूप में वेक्त कर सकते हैं और ये वेंजक पदों से मिलकर बने होते हैं और एक बड़े वेंजक के अगर हम दो या दो से अधिक ऐसे भाग कर लें जिनका गुणा, जिनका गुणन फल उस संख्या के बराबर हो तो पृते को हम उसका गुणन खंड कहेंगे और गुणन खंड निकालने के कई प्रकार हैं, हम कई विधियों से गुणन खंड का अकलन कर सकते हैं, जो कि हम अगले भाग में पढ़ेंगे वेंजक को समझने से पहले हमें ये भी जानना पड़ेगा कि वेंजक कितने प्रकार के होते हैं वेंजक एक पदी हो सकते हैं, दुपदी हो सकते हैं और तीन पदी वेंजक हो सकते हैं इसी प्रकार हम देखेंगे कि तीन पदी विंजक का गुड़नखंड किस प्रकार से करते हैं। अब हम ये बताएंगे कि विंजक क्या होता है। विंजक यद किसी संख्या को हम पदों के समू के रूप में वेक्ट करें। यानि अलग-अलग समू, अलग-अलग पदों को हम एक साथ लिखना चाहें और लिखकर अगर हम उसे व्यक्त करेंगे तो वो वेंजग कहलाएगा और इस प्रकार पदों के समू को वेंजग कहते हैं किसी बीजगर्टी संख्या को व्यक्त करने के लिए वेंजग की आवश्यक्ता होती है यहाँ पर अब हम ये देखेंगे कि हम वेंजग को कैसे दर्शाएंगे अगर हम अंकगरित में कोई संख्या लें माना हमने 21 संख्या ली तो हम ये देखते हैं कि इसके दो टुकडे हम इस तरीके से दो भाग कर सकते हैं और दोनों का गुड़नफल साथ और तीन का गुड़नफल 21 होता है तो हम ये कह सकते हैं कि ये दो भाग जो हैं वो 21 के गुड़नखंड है यदि हम अंक गरित में कोई संख्या व्यक्त करना चाहें तो मालिया हमने एक ये संख्या लिखी इसमें ये बारा का अंक जो है वो ये इसका चर्मान नहीं अचर्मान है और यहाँ पर हमने एकस का जो मान लिखा है वो चर्मान है और वाई का जो मान लिखा है ये भी चर्मान है यनि एकस और वाई दो ऐसे अंक हैं जिनका मान हम बदल सकते हैं चर्मान के मतलब हम उनका मान बदल सकते हैं और अचर ऐसा मान है जिसको बदला नहीं जा सकता है इसी प्रकार बीजगनित में हम घातों का भी प्रयोग करके संख्याओं का उलेक कर सकते हैं जैसे उधारन के लिए हम अगर ये लिखें 12 एक्स की घात 3 12 यहाँ पर हमारा अचरमान है एक्स यहाँ पर हमारा चरमान है और जो इसके उपर ये तीन लिखा हुआ है ये इसका घातांग कहलाता है यहाँ पर शर्त यह है कि ये घातांग का अंक जो है हमारा ये धनात्मक होना चाहिए जब तक ये अंक धनात्मक है तब तक हम इस पूरे को वेंजक के रूप में व्यक्त कर सकते हैं तो इसके मताथ पर ये हुए कि वेंजक को हम एक या दो चर संख्याओं के माध्यम से चर अव्यवों के माध्यम से और अचर अव्यवों के माध्यम से व्यक्त कर सकते हैं अब हम ये देखेंगे जैसा हमने बताया था कि एक विंजक में एक दो या तीन पद भी हो सकते हैं तो जैसे पूर संख्या में हमने लिया था 12 x square मान लिया लिख दिया यहां हमने 12 धन अगर हम यहां तीन लिख दें तो यह क्या हो जाएगा यह यह 12 x square धन तीन यह एक दो पदी विंजक हो गया और हमने इस से पहले एक आपको यह बताया था 12 गुणे x y यह क्या हो गया एक पदी विंजक हो गया और इसी प्रकार यदि हम यह लिखे यहां पर हम यह देख रहे हैं कि तीन पद है 12 x square एक पद हो गया 3 x एक पद हो गया धन चार यह अगला पद हो गया यह इस संख्या में इस विंजक में हमारे तीन पद है तो यह कैसी संख्या हुई त्रिपदी संख्या या त्रिपदी विंजक हो गया यहां पर हम यह कह सकते हैं कि विंजक से हम किसी बीजगरती अंक को व्यक्त करते हैं और उनको पदों के रूप में दर्शाते हैं यह पद एक हो सकता है दो हो सकता है और इसी प्रकार यह दो से अधिक हो तो इनको इस संख्या को हम क्या कहेंगे बहुपदी बहुपदी विंजक या बहुपदी संख्या यह कहलाएगी यानि हमने यहां पर यह देखा कि एक पदी विंजक क्या होता है दो पदी विंजक क्या है और त्रिपदी विंजक क्या है और एक से अधिक अगर पद हैं तो उनको बहुपदी वेंजग कह सकते हैं अब हम बात करेंगे कि कैसे गुड़नखंड निकालें और गुड़नखंड निकालने के विभिन प्रकार क्या हो सकते हैं हमने देखा कि गुड़नखंड को हम सर्व समिकाओं के माद्यम से यानि सर्व समिकाओं वो हैं जो हमारा स्टैंडर्ड फार्म है यानि मानक जो सरूप है उनको हम व्यक्त करके निकालते हैं इसी प्रकार जो अभी हमने वेंजगों के बारे में जाना इन वेंजकों के घातांकों की सहायता से इनके गुणनखंड किये जा सकते है तीसरा जो हमारा एक प्रकार है निकालने का वो है शेशफल प्रमे के परियोग दोरा शेशफल प्रमे में यदि हमारा शेशफल जीरो आता है शूर ने आता है तो हम ये कह सकते हैं कि भाज के हमने ऐसे दो गुडनखंड कर दिये जो भाजक और भागफल के गुडने के बराबर होगा यानि हमारे क्या होगे गुडनखंड एक भाजक हो गया एक भागफल हो गया इसी प्रकार बहुपदी वेंजकों में भी हम गुडन खंडों का आकलन करेंगे अब हम ये बताएंगे कि मानक हमारे जो सर्व समिकाएं हैं वो किस प्रकार की है सर्व समिकाएं मने जो सर्व था मानने हो जिनका प्रियोग हम आसानी से और सीधे स्वरूप में कर सकते हैं जैसे अगर हमारे पास ये सूत्र है का वर्ग ये हमें पता है ये होता है एक्स धन वाई का होल वर्ग बराबर एक्स का वर्ग धन दो एक्स वाई धन वाई का वर्ग यह हमारी एक सर्व स्वमिका है अगर हमें कहीं पर इस प्रकार का एक त्रिपदी वेंजक मिल जाए जिसमें एक दो चर हों X और Y और इनका सुरूप जैसा इसमें दिया है उस प्रकार से हो तो हम इन तीनों पदों की जगे या इस पूरे वेंजक की जगे हम सीधे X धन Y का होल वर्ग लिख देंगे और ये एक गुड़न खंड हो गया यानि X धन Y को अगर हम दो बार गुणा करें इस प्रकार से तो ये हमारा किसके बरावर हो जाना चाहिए ये जो हमने उपर वेक्त कर रखा है X का वर्ग धन 2XY धन Y का वर्ग इसी प्रकार से हमारे पास और भी कई सर्व समिकाए है उधारन के लिए मालिया अगर हमने X का वर्ग माइनस Y का वर्ग लिख दिया तो हम इसको दो भागों में वेक्त कर सकते हैं X धन Y गुणे X रिन Y यानि अगर हमारे पास कहीं इस प्रकार का कोई सूत्र है या इस प्रकार का हम कोई वेंजग पाते हैं तो इसको हम इन दो भागों में बाढ़ सकते हैं और प्रतेक को हम कहेंगे कि ये दोनों इसके गुणन खंड हैं आज हमने ये जानने का प्रयास किया कि बीजगरती संख्याएं या वेंजग क्या होते हैं बीजगरती संख्याओं को कैसे वेक्त किया जा सकता हैं और इनके माध्यम से गुणन खंडों का आकलन किस प्रकार से करते हैं कुछ प्रकार, कुछ विदिया हमने जानने का प्रयास किया है और अगले भाग में हम इसको विस्तार से जानेंगे